आप देख रहे हैं k2 networks और ट्रेजर ऑफ नेचर में मैं pawan kumar आपके लिए आज लेकर आया हूँ एक और दिव्य औषधीय पौधा, जैसे कि आप इसको देख रहे हैं।
इस पौधे का नाम तो आप जान ही गए होंगे। ये जो पौधा आप देख रहे हैं इसका नाम है ashwagandha. इसे asgandh के नाम से भी जाना जाता है। इसे आयुर्वेद में औषधियों के राज्य के रूप में दर्जा हासिल है। इस पौधे का ये नाम इसकी गंध की वजह से पड़ा है। इसकी जो गंध है वो एक घोड़े की तरह आती है, तभी इसको ashwagandha बोलते हैं। यह एक दिव्य औषधीय पौधा है। ये दो तरह के होते हैं, एक जंगली प्रजाति है और दूसरी जो प्रजाति है उसे उगाया जाता है। जो जंगली प्रजाति होती है वो आमतौर पर लंबी और झाड़नुमा होती है और जो उगाई जाने वाली प्रजाति है वो थोड़ी छोटी होती है तथा उसकी जड़ों का साइज़ जो है लंबा होता है। तो इसकी जो जड़ें होती है वो गहरी भूरे रंग से हल्की भूरे रंग की होती है। कच्ची जड़ों को उखाड़ने पर धोने के बाद ये सफ़ेद रंग की दिखती है और जब सूख जाती है तो ये हल्के भूरे रंग में बदल जाती है या फिर कभी-कभी गाढ़े भूरे रंग की भी जो है वो देखी गई है। अब हम बात करते हैं इसकी क्लासिफिकेशन की। तो इसका जो किंगडम है वो है प्लांटी। इसका जो क्लेड है वो है ट्रैकियोफाइट्स, एंजियोस्पर्म्स, यूडाइकॉट्स, एस्टेराइड्स इत्यादि। इसका जो है ये क्लेड्स है, इसमें रखा गया है क्लेड में इसके। और ऑर्डर जो है इसका सोलोनेसी, सोलोनेल्स है और फैमिली इसकी सोलोनेसी है। जीनस इसका विथानिया है और स्पीसीज इसकी withania somnifera. और इसका जो बायोनॉमिकल नेम है या बॉटेनिकल जो नेम है वो है withania somnifera. अब हम बात करते हैं इसके औषधीय गुणों की। ये हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और हमारा जो stamina होता है उसमें भी इसका काफ़ी जो है फ़ायदा होता है stamina बढ़ाने के लिए।
ये एक दर्द निवारक के रूप में भी काम करता है, बढ़ती उम्र को घटाता है, दिमाग के जो डिसऑर्डर रहते हैं, दिमाग की जिनको शिकायत रहती है, दिमागी प्रॉब्लम रहती है, या फिर जो जिनको तनाव रहता है, तो उनके लिए जो है ये एक बहुत ही औषधीय गुणों से भरपूर एक दिव्य औषधि है। इसको प्राचीन समय में पागलों की दवा के नाम से भी जाना जाता है। इसकी दर्द निवारक जो प्रॉपर्टी होती है वो भी इसमें देखी गई है नेचुरल दर्द निवारक के रूप में। और इसके अलावा जो है ये बहुत सारे जो वायरल फीवर होता है, कफ कफ और कोल्ड जैसी जो कंडीशन रहती है, उसमें इसका जो है बहुत ही ज़्यादा जो है इसका प्रभाव देखा गया है, बहुत अच्छा प्रभाव देखा गया है। हालांकि दो से तीन दिन में जो है वायरल फीवर और जो कफ कोल्ड आदि जो है वो ठीक हो जाते हैं इससे। और ये एक एंटीऑक्सीडेंट यानी कि जो आपकी एजिंग की प्रॉब्लम जिनको जैसे बढ़ती एज में रिंकल्स वगैरह झुर्रियाँ झारियाँ आना, तो उस तरीके की जिनको प्रॉब्लम रहती है तो उनमें भी ये जो है इसका जो है एक दिव्य जो है औषधि है उसके लिए भी। तो उसके इन इसके बावजूद जो है ये हमारे जो जिन महिलाओं को बच्चे नहीं होते तो उनमें फर्टिलिटी की प्रॉब्लम को भी जो है ये सॉल्व करता है। किडनी प्रॉब्लम्स में भी इसका यूज़ होता है, जैसे स्टोन में जिन जिनको किडनी स्टोन की प्रॉब्लम रहती है उसमें भी इसका एक यूज़ देखा यूज़ होता है, इसका इस्तेमाल होता है। तो जिनकी नसें कमज़ोर रहती है, जिनको नसों की कमज़ोरी रहती है, तो उनके लिए जो है ये एक अच्छी औषधि है। तो बहुत से लोगों में जिनके स्किन कंडीशंस रहती है, जिनको स्किन से रिलेटेड मतलब चमड़ रो चमड़ी से लेकर चमड़ी से लेकर के जिनको रोग रहते हैं या चमड़ रोग जिनको रहते हैं, तो उनके लिए भी जो है एक अच्छी औषधि है। तो ये एंटी डायबिटिक यानी कि जिनको मधुमेह की शिकायत रहती है तो उनके लिए जो है एक दिव्य औषधि का काम करती है ये। जिनको कब्ज़ की शिकायत रहती है और जिनके पेट में कीड़े बढ़ते हैं तो उनके लिए तो ये एक रामबाण औषधि है।
तो आज के लिए बस इतना सा, मिलते हैं अगले video में एक नए पौधे की जानकारी के साथ। तब तक के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।